नमस्कार दोस्तों, हिंदी नीजे फैस में आपका स्वागत है दोस्तों आज भारत की पार्दियमेंट में लोक सभा में एक बहस के दोरान कुछ ऐसा हो गया कि उसमें इस तरह का जबर्जस्ट तरीके से हंगामा हो गया और ये जो बहस हो रही थी, ये अनराक ठाकुर और विपक्ष के नेता जो अपोजिशन के हैं राहुल गांधी उनके बीच की बात थी लेकिन इसमें जो ज़्यादा गुस्से में दिखे वो अखलेस यादा ये दिखे दरसल बात ये है कि अनराक ठाकुर ने ये बोला कि जिनको अपनी ज्याति का पता नहीं वो गन्ने की बात करते हैं इस तरह की वर्डिंग्स अनराक ठाकुर ने यूज करी अनराक ठाकुर जो भारती यंता पार्टी के सांसाद हैं तो दोस्तों उन्होंने ये बात कही उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया लेकिन ये जो बात कही है उन्होंने राहुल गांधी जी के लिए कही है और इन्होंने जब ये बोला इसके बाद अखलेश यादवजी खड़े हुए और काफी गुसे में थे उन्होंने कहा कि आप किस कि जाती कैसे पूछ सकते हैं ये समझ लिए कि अखलेश याजवत जी इस बात को लेकर कई बार इनों ने बोला और बहुत कड़े सब्दों में इसके आपते दर्ज कराई फिर कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जाती तो पूछी जा सकती लेकिन संसद के अंदर नहीं पूछी जा सकती है कुछ लोग कह रहे हैं बाहर पूछी जा सकती है कुछ नेता ये कह रहे हैं कि पूछी नहीं जा सकती है अब मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं कि ये वही नेता है जो कहते हैं जातिकत जंगरना होनी चाहिए और जब जातिकत जंगरना होनी चाहिए तो आपको अपनी जाती बताने में क्या तकलीफ है अगर बाइचांस कोई मुझसे पूछे कि आपकी जाती क्या है तो मुझे अपनी जाती बताने में क्या तकलीफ है मैं बता दूँगा भाई मैं अगर जाती जनगरना का समर्थक हूँ तो मुझे अपनी जाती बताने में क्या तकलिप है कोई दिक्कत नहीं मैं तो बता दूंगा तो वैसे ही नेताओं को भी तो सुचना चाहिए कि आप एक तरफ तो कहते हो कि जातिकत जंगलना होनी चाहिए और यहां तक कि आपने अपने राजियों में कुछ जगा कॉंग्रेस ने करवाई भी है जैसे कि करनाट सादिक उर्णकि नहीं गिया लेकिन जंगलना तो करवाई इसके बाद बिहार में में बिहार में जब गौंग्रेस सत्ता में थी इसके जैडियू के साथ में उस वक्रवाई गई थी उस वक्रवाने opens ले के बाद उन्हों ने सब पब्लिक डोमेंट में नहीं लेकर आए तो इनको ये double standard नहीं रखना चाहिए और अखलेश्या तो जी काफी नाराज हो रहे थे इनको भी नहीं होना चाहिए क्योंकि इनकी तो राजनीती ही PDA पे है पिछला दलीत अल्ब संक्यत तो इनकी तो इन्होंने select ही कर लिया जातियों को पिछले में कौन आता जातियां नहीं है दलीत में जातियां नहीं है इन्होंने तो अगलों को छोड़ी दिया इन्होंने तो पकड़ा ही पिछला दलीत और अल्ब संक्यत तो जातियां तो खुदी पकड़ा को चलना है और इतमे नाराजगीन को हो रही है इसके बाद अगर बात करें तो नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधान बनती हैं और इनके लिए एक रोट सो के दौरान राहुल गांधी जी ने बोला था कि ये जो नरेंद्र मोदी जी ओबीसी अपने आपको बोलते हैं और ये ओबीसी गलत हैं इन्होंने अपनी जातिको जबर ज़स्ती ओबीसी के ये नकली OBC है ये राहूल गांदी जी ने बोला था लेकिन जब बाद में सारी चीज़े हुई इनके बयान के बाद तो पता लगा कि नरेन मुदी जी के उपर जो भी बात राहूल गांदी जी ने कही है वो सब गलत बोली है नरेन मुदी जी की जो जाती है वो OBC में आती है और वो OBC है लेकिन राहूल गांदी जी को ये सायद उस वक्त पता नहीं था या गलत बोल गए ऐसी अगर किसी को लगता है कि जाती का जद्गर्दा नहीं होनी चाहिए तब तो वो ये बात बोले कि हाँ ठीक है जाती पूछना गलत है और फिर अनरक ठाकुर ने किसी का नाम नहीं लिया हाँ लेकिन कुछ चीजों में ऐसा होता है कि इन सब चीजों से बचना चाहिए संसद का जो समय है वो ज़्यादा से ज़्यादा वहां के कार करने के लिए होना चाहिए सवाल पूछने के लिए होना चाहिए और सुझाओ देने के लिए होना चाहिए इसलिए नहीं होना चा नहीं इन राज-नेताओं को गंभीरता के सा सरकार अपने घरतें नहीं लेकर आतीह तो इन सब चीजहों को को भी सोचना चाहिए कि इंस बातों में कुछ नहीं रखा है देश के डेवलेपमेंट पर बात करनी चाहिए और इस पर सूचना चाहिए कि और हम कैसे डेवलप हो जकते हैं क्या उसमें परिशानिया हम उनको दूर करें क्या अच्छाईया उनको और बढ़ाएं ताकि देश को एक अच्छा रिजल्ट मिल सके यह सोच होनी चाहिए लेकिन अनफॉर्चुनेटली यह सोच बिपक्ष के अंदर तो कम से कम नहीं दिख रही है हंगामा करने का क्या मतलब बनता है पता नहीं अगर किसी ने आपकी जात पूछी थी तो आपको बता देना चाहिए था और इनको अपनी जाती को सामने लाने पे तकलीफ क क्या है किसी भी पार्टी के ने तागो है अगर आप जातीकर जनकरण चाहते हो आप चाहते हो कि यह होना चाहिए तो अपनी जाती बताने में दो कोई तकलिफ होनी है नहीं चाहिए कभी नहीं होनी चाहिए ठीक है दोस्तों अब इस पर कुछ और अपडेट आएगी तो मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा धन्यवाद